भाई लोग, सबसे पहले आप सबको जय श्री राम। अभी ना बात करेंगे Ranveer Kapoor सर के बारे में। वीडियो में भी हो सकता है थोड़ा लंबा हो जाए, एंड तक देखना। अभी क्या है, एक जो उनका ग्राफ है उसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। एक्चुअल में मेरे को अभी लगता है जैसे कि सलमान खान सर है, उनका एक टाइम था या फिर अभी भी टाइम है उनका, उतना टाइम है, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे को ऐसा लगता है कि जो सलमान भाई हैं उनका जो स्टारडम है कहीं ना कहीं हिल गया है, उनको भी कम बैक करने की ज़रूरत है, जैसे कि एस आर के यानी कि शाहरुख खान सर ने किया था। अभी के टाइम पे अगर आप बॉलीवुड के अंदर किसी एक्टर को सबसे ज़्यादा स्टेबल देखते हो तो मेरी नज़र में है Ranveer Kapoor. Ranveer Kapoor एक अकेले एक्टर हैं जो कि आने वाले मे बी 10 से 20 साल तक भी कोई उनका हाथ नहीं पकड़ पाएगा। पता है लोगों को क्या लगता है कि हवा में तीर चल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है भाई। आपको एक चीज़ बताऊं मैं, एक्चुअल में क्या है ना, उनको जब अपने आप को एक्टर साबित करना था तो उन्होंने उसी टाइम पे कर दिया था जब उनकी रॉक स्टार आई थी। अभी तो उनको सुपरस्टार का टैग भी मिल चुका है, जो कि मे बी ऋतिक रोशन सर जिसको डिजर्व करते थे। मैंने कहीं ना कहीं ये चीज़ बोली भी थी। मेरे को ऐसा लगता है कुछ लोगों ने क्रिटिसाइज भी किया था कि उनको सुपरस्टार का जो टैग है वो नहीं मिलना चाहिए था, क्योंकि मे बी ट्रेलर, टीजर या फिर आ, या कोई फ़ोटो वगैरह कुछ डाला था जब संदीप रेड्डी वांगा सर ने एनिमल फिल्म का, उस टाइम पे लिखा था सुपरस्टार Ranveer Kapoor, तो वहाँ लोगों ने क्रिटिसाइज भी किया था। मैं भी कहीं ना कहीं इस बात से एग्री करता था, लेकिन आफ्टर सक्सेस ऑफ एनिमल और उसके बाद में उनके पास पता है कितने प्रोजेक्ट हैं। ब्रह्मास्त्र 2 के लिए मैं वेट कर रहा हूँ, और मैं ही नहीं, मेरे जैसे कितनी ऑडियंस है जो कि ब्रह्मास्त्र 2 फिल्म के लिए वेट कर रही है काफ़ी ज़्यादा टाइम से। आपको पता है Ranveer Kapoor जो है ये ब्रह्मास्त्र 2 तब करेंगे जब उनके पास टाइम होगा। अब भी देखो करंट टाइम की अगर मैं बात करूँ ना, उनके पास रामायण पड़ी हुई है, रामायण के 3 पार्ट बताए जा रहे हैं, लेकिन क्या है अभी एक न्यूज आई है कि भैया 2 है, लेकिन मेरे को लगता है 3 ही पार्ट है, क्योंकि कंफर्मेशन यही थी कि भैया 3 पार्ट होंगे। उसके बाद में आपको क्या लगता है, उसके बाद में पता है एनिमल पार्क एक फिल्म है वो पड़ी है उनके पास में। एनिमल पार्क एक ऐसी फिल्म होने वाली है जो कि आराम से 1000 से 2000 करोड़ का कलेक्शन करके ना साइड में रख देगी। उसके बाद में एक और फिल्म आएगी इनकी, सभी को पता है वाई आर एफ वालों ने इनको साइन कर लिया है धूम 4 के लिए एज ए लीड रोल में विलन, बताओ यार। उसके बाद में ब्रह्मास्त्र 2 ना ऐसे पड़ी हुई है साइड में। आपको क्या लगता है अगर आप अंदर के सोर्स के हिसाब से बात करें ना, तो अयान मुखर्जी जो हैं उन्होंने ब्रह्मास्त्र को डायरेक्ट किया था, उसके बाद में वार 2 को वो डायरेक्ट कर रहे हैं अयान मुखर्जी मेरे हिसाब से, आई थिंक हाँ अयान मुखर्जी ही कर रहे हैं वार 2 को भी। और आपको क्या लगता है वार 2 ऐसी चली जाएगी? वार 2 भी अच्छा खासा कलेक्शन करने वाली है। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ यहाँ पर अयान मुखर्जी सर के साथ में जो फिल्म होगी, मैं भाई साहब बात आ रहा हूँ आपको 99% नहीं 90 से 95% अयान मुखर्जी धूम फोर को डायरेक्टर डायरेक्ट डायरेक्ट करेंगे, डायरेक्शन होगा उनका उसमें। भाई साहब उन बंदे का ना एक जो लेवल है वो अलग ही है, उनका जो विजन है वो अलग है, सिनेमेटोग्राफी, एक्शन सीक्वेंसेस और जो ये थॉट है ना उनकी, जो सिनेमा से प्यार करता है, जैसे कि मेरे को ये बनाना है, मेरे को ये करना है, तो वो चीज़ें जो होती है ना, तो वो अयान मुखर्जी का जो विजन है वो दिखता है उनकी फिल्मों के अंदर, जो कि रिसेंट टाइम में आई है। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ, फिर ब्रह्मास्त्र का नंबर आएगा, ब्रह्मास्त्र टू का, और उसके बीच में ये जो फिल्में हैं इनमें से अगर सक्सेस होती है ना एक या दो फिल्में भी, आपको पता है कितने प्रोजेक्ट होंगे आने वाले टाइम में Ranveer Kapoor के हाथ में। Ranveer Kapoor एक आज के टाइम पे अकेले वो एक्टर हैं बॉलीवुड के अंदर जिनके की आसपास ना अभी कोई एक्टर दिख नहीं रहा है जो कि उनको बीट कर दे। सच बता रहा हूँ मैं आपको, आसपास नहीं दिख रहा है कोई भी। आपके, आपको लगता है तो आप मेरे को comment करके बताओ कौन आसपास दिख रहा है आपको, या फिर आपको क्या लगता है कि कौन उनको बीट कर सकता है। कोई नहीं है भाई साहब आसपास अभी, दूर दूर तक नहीं है कोई।